Hello friends, आप देख रहे हो new painting Mateem painter channel. मैं आपका दोस्त पेंटर मतीम कुरैशी। दोस्तों, आज मैं आपको swiss coffee color बना के दिखाऊंगा और कैसे बनाते हैं वो देखिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो दोस्तों, ये कलर देखिए आप, ये है रेड कलर। ये ओरिजिनल प्लास्टिक पेंट है और स्टेनर से जो कलर बनाते हैं तो कुछ कलर ऐसे होते हैं जो स्टेनर से ही बनते हैं और इनसे कुछ हल्के भारी रहते हैं। ये ओरिजिनल प्लास्टिक पेंट है, उतना बेहतरीन इससे नहीं बन पाएगा, लेकिन आपको तजुर्बा हो जाएगा कि कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले हमें लेना होगा ये रेड कलर, जिसकी मात्रा सबसे ज़्यादा रहेगी। ये हमने ले लिया रेड कलर। उसके बाद में हम इसमें मिलाएंगे ब्लैक कलर की मात्रा हल्की, जिससे कि ये कुछ कालापन में ये पेंट आ जाएगा, यानी जैसे चॉकलेट होती है, चॉकलेट की तरह ये रंग बन जाएगा। ये बन रहा है कॉफ़ी कलर। चलने को ये ऐसे भी चल जाएगा, लेकिन अच्छा कॉफ़ी कलर बनाने के लिए अब हमें इसमें क्या करना पड़ेगा कि इसमें थोड़ा सा हमें पीला रंग मिक्स करना पड़ेगा। ये देखिए, आप देख सकते हैं ये कलर चेंज कर रहा है, ये चेंज हो चुका है। अब इसमें हमें इसी तरह से एक पेंट का और इस्तेमाल करना होगा, वाइट कलर का। ये वाइट कलर हम थोड़ा सा इसमें मिलाएंगे, तभी ओरिजिनल कॉफ़ी का कलर बन जाएगा। ये देखिए दोस्तों, ये कॉफ़ी कलर बन चुका है और फ्लैश की वजह से इसमें चमक ज़्यादा दिख रही होगी। मैं आपको एक कागज़ पे लगा के दिखाता हूँ। दीवार पे लगाने में और कागज़ पे लगाने में फ़र्क होता है, क्योंकि कागज़ जो है कलर को पी जाता है। अब इसमें एक चीज़ ध्यान रखने योग्य जो बात है वो मैं आपको अभी दिखाऊंगा कि ये हमने इस पर कलर लगा दिया।
अब ये डार्क कॉफ़ी कलर है। अगर आप इसको कुछ हल्का करना चाहें तो उसके लिए आपको सफ़ेद रंग की मात्रा बढ़ानी होगी। ये देखिए आप, ये बन चुका है।